हाई गाईस नमस्ते मैं हूँ प्रियंका और स्वागत है आपका मेरे चैनल इंडियन यूटूबर प्रियंका पार्टकार में कैसे हो आप सभी लोग कमेंट सक्से में लिए ज़रू बताना अगर आप न्यू मॉम हैं या फिर आप मॉम बनने वाली हैं सो ये वीडियो आपके कि भी इसकीन का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी अच्छी एक। खासकर नौजाद से घर्म लेताय है उसके बाद उसकी जो सकीन होती है उस्टे में बच्चे को बढ़ा भी और तब ही वह स्कीन होती है तो हम लोग जब भी क्रीम को ब्रोड़क कर स्तमाल करते हैं तो इसका कि बच्चे को हाम ना हो उसके लिए आज मैं कुछ प्रोड़क्त आपनों को साथ शेयर कर रही हूं उमीद करती हूं आपको पसंद आएंगे जितने भी प्रोड़क में दिखाऊंगी उनका बाइलिंग आपको किसमों मिल जाएगा चेक आउट जरूर करिएगा तो आज मैं आप लूगों को दिखाने वाली ऊस प्रोड़क्त जो की है लिटलू ब्रांड की तरफ से एंड यह हैं लिटलू बेबी केर प्रोड़क्त और उनकी तरफ से मुझे यह पूरा है पर आया हुआ है बेबी केर का सो एक एकर कि मैं आपको दिखाती हूँ पहले कि मुझे क्या क्या रिशीव हुआ है आप लोग भी अपने बच्चे के लिए खासका नौजास इसूओं के लिए उनकी केर करना बहुत ज़ाद़ इंपौर्टें होता है उनकी स्किन की इनकी बॉड़ी की केर बोहँ ज़ाद़ इंपॉर्टेंट होता है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी इस साबून के बारे में यह है बादेश का हटेश यह साबून है इस में थो साबून में 2 साबून आ जाते है and यह बेबी की जो बॉडी है मॉस्टिराइज करके रखता है नरिस करता ہے और इस में बता देती हूंaka इसके इंग्रीडियन्ट में बता देती हूँ इसमें है औलिव ओल, आलमंड ओल, जोजोबर ओल जो भीन, इसके बहुत ही आसानी से आप इसको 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 इसके सकते हैं नर्मलल थोड़ा सा पानी बैबी के बौटीबर बॉड़ीपे बडाली बॉड़ण दाल गाल्य हाथों में वह इसके बाद हमें हल्के हातों हमें इसको डायर वमल किये इसको मलिए यह भी अच्छे से यह इसकीन को क्लीन करेगा एंद मॉस्टराइज रखेगा हाइड्रेड रखेगा सु यह साभून है और उसके बाद में आप लोगों को बताओंगी यह लिटलू बेबी मसाज ऑएल यह है लिटलू का बेबी मसाज ऑल हैंड़ेड एमिल की बॉटल है और मैं आप लोगों इस बना हुआ है यह harmful UV rays से बचाता है और नेक्ट में आपको दिखाने वाले हुए लिटलू बेवी क्रीम यह एक्स्ट्रा मॉस्राइज विद कैंडूला एक्स्ट्रेक्स एंड मुर्मुरा बटर इसमें है इसमें है coconut oil, vitamin E and candula extracts यह आपके बेवी के लिए वी काफी अच्छी क्रीम है यह थी मन्स से स्टाट होती है यानि आप जीरो मन्स से बच्चे को यह क्रीम नहीं लगा सकते हैं यह थी मन्स से जाब आपका बच्चा थी मन्स का हो जाए उसके बास से आप यह क्रीम इस्तेमाल म उसके बाद आप यह जो अप्लाइ कर देंगे तो बच्चार बीक्षा रहें को इसमाल में नहीं लगेंगे ृं नैके इसको इस्तमाल में नहीं आपको बेबिय की क्लोद पर अपलाई करना है बड़ी पर इसकिन पर आपलाई करना है यह पात धान रखना थी मन्त के विए आपको बच्चे थ्री मंद का जब हो जाएगा तब आप इस्प्रे का इस्तमाल कर सकते हैं यह भी मुझे काफी अच्छा लगा यह है है हैंडेड एमल की बॉटल और आपको इसके में इंग्रीजिएंट जो होते हैं वो बता देती हूं यह इसमें है कोल्ड प्रेस सोया बीन ओयल, कोल्ड प्रेस केस्टर ओयल, ओलिव ओयल तो यह भी जो इस्प्रे है काफी अच्छा है आपने बच्चे को इस्तमाल में ला सकते हैं लिटलू नैपी रेस्क्रीम, हम अपने बच्चों को डाइपर बनाते हैं, बच्चे जब तीन साल तक तो बहुत सारे मॉम्स पहनाती ही है, बच्चे को अपनाने के बाद थोड़ा सा बॉड़ी पे रेस्स आजाना या फिर इचिंग करना या कुछ भी प्रॉब्लम अगर होती है बच्चे को तो आप उससे बचाओ के लिए जब आप डैपर रिबॉप करेंगे उससे उतारेंगे तो आप यह रेस्स क्रीम है यह अप क्रीम मंद का बेबी आपका हो जाएगा तब आप यह क्रीम इस्तेमाल में ला सकते हैं यह 50 ग्राम का है यह क्रीम और इसके जो की इंग्रीडियन है वह मैं बता देते हैं सिया बटर कोकोनेट और और विटामिन ए तो यह जो रेस्स क्रीम है यह भी अच्छी है और बहुत और इनके सारे प्रोडेक्ट जो है वो पैराबीन, सलफेड, मिरिनल ओयल और एनिमल टेस्टिंग फ्री है तो आप लोग आग बंद करके इस पे विजवास कर सकते हैं और इसे बाइ कर सकते हैं परसनली मुझे इनके प्रोडेक्ट काफी जादा पसंद आये हैं आप भी इस इसे ले सकते हैं और मैं इसे हाइली रिक्मेंट करती हूँ I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा आप लाइक करना शेयर करना चैनल पर नया आए तो प्लीज सब्सक्राइब सुरू करना मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक क्या थैंक यू आपकोट इस बादे सकते हुआ छू कैनर ने करना मिलती हैं और मैं लूएघ सकते हुआ होगा हैं उनãy